हाय एवरीवन, महिला की ज़िंदगी और शरीर में गर्भावस्था के दौरान कई बदलाव होते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि बच्चे का विकास शरीर के अंदर होना शुरू हो जाता है और विकास के साथ शुरुआत हो जाती है पोषक तत्वों की डिमांड की। आपको बता दें कि जैसे जैसे भ्रूण विकसित होने लगता है, महिलाओं को ज़्यादा से ज़्यादा पोषक तत्वों की ज़रूरत पड़ने लगती है। ऐसे में आज हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं कुछ ऐसे जूस के बारे में जो प्रेगनेंसी के दौरान महिलाओं को ज़रूर लेना चाहिए। दरअसल गर्भावस्था में ताज़ा फलों के जूस का सेवन अगर आप करती हैं तो आप काफ़ी हेल्दी फील करेंगी। साथ ही साथ भरपूर मात्रा में आपको विटामिन व मिनरल भी मिलेगा। कई महिलाओं का इस दौरान टेस्ट भी चेंज हो जाता है, ऐसे में कई पोषक तत्व वो नहीं ले पाती। इसलिए अगर आप ऐसे में सभी पोषक तत्व चाहती हैं तो आप जूस का सेवन ज़रूर करें, इससे आपको सभी पोषक तत्व मिल जाएंगे। इसमें पॉइंट नंबर वन पर है संतरे का जूस। संतरा या मौसमी के जूस में भरपूर मात्रा में विटामिन होता है। इससे शिशु की मांसपेशियां विकसित होती हैं, साथ ही साथ उन्हें संक्रमण के खतरे से भी बचाता है ये जूस। इन्फेक्शन वगैरह से बच्चा दूर रहता है और अंदर हेल्दी रहता है। आपको बता दें क्योंकि इस जूस में फॉलिक एसिड भी होता है जो शिशु के विकास में भी काफ़ी हेल्पफुल होता है। नेक्स्ट है गाजर का जूस। गाजर में विटामिन ए और एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है। ये शरीर में फ्री रेडिकल को कंट्रोल करता है। गाजर का जूस पीने से कोलेस्ट्रॉल भी कम होता है और ये महिलाओं की थकावट को भी दूर करता है। साथ ही साथ महिला का एनर्जी लेवल भी बढ़ाता है, जिससे बच्चे का विकास बहुत अच्छा होता है। नेक्स्ट है चुकंदर का जूस। चुकंदर यानी बीटरूट। चुकंदर में कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, मिनरल और क्लोरीन की मात्रा पाई जाती है। चुकंदर वेस्ट प्रोडक्ट को मल मूत्र के ज़रिए निकालने में काफ़ी मदद करता है। इससे खून की समस्या भी दूर होती है, क्योंकि अक्सर प्रेगनेंसी के दौरान महिलाएं एनीमिक हो जाती हैं, लेकिन चुकंदर के जूस का सेवन अगर आप करेंगी तो आप में खून की नहीं कमी होगी बिल्कुल भी, और आपकी नॉर्मल डिलीवरी में भी बहुत आसानी होगी। नेक्स्ट है सेब का जूस। प्रेगनेंसी के दौरान शरीर में ब्लड की ज़रूरत होती है। गाजर और चुकंदर के अलावा अगर आप सेब और अनार के जूस को लेती हैं तो इससे भी उसकी पूर्ति हो सकती है। सेब में भी अच्छी मात्रा में आयरन पाया जाता है, जो कि हीमोग्लोबिन बढ़ाने और रक्त संबंधी जो भी बीमारियां होती हैं उसको दूर करने में फ़ायदेमंद होता है।
जिससे बच्चे का विकास बहुत अच्छा होता है और बच्चे के शरीर में भी ऑक्सीजन बहुत अच्छी मात्रा में पहुंचती है। नेक्स्ट है अंगूर का जूस। अंगूर के जूस में एंटीऑक्सीडेंट प्रचुर मात्रा में होता है, जो आपके शरीर को पोषण से भरपूर रखता है, जिससे आपका बच्चा सेहतमंद रहता है। इससे ज़रूरी पोषण व विटामिन शरीर को मिलता रहता है। नेक्स्ट है कीवी का जूस। गर्भावस्था के दौरान कीवी का जूस भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसमें विटामिन, मिनरल, फाइबर और कार्बोहाइड्रेट का अच्छा स्रोत होता है। ये पेट संबंधी समस्याओं को भी दूर करता है, क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान महिलाओं को अक्सर पेट से संबंधी कई समस्याएं हो जाती हैं। नेक्स्ट है स्ट्रॉबेरी का जूस। गर्भवती महिलाओं के लिए सबसे बेहतरीन जूसों में से एक जूस स्ट्रॉबेरी का जूस भी माना जाता है। इसमें फेलोटेस होते हैं, जो शिशु की इम्यूनिटी सिस्टम को भी विकसित करने में बहुत ही हेल्पफुल होते हैं। नेक्स्ट है अनार का जूस। ढेर सारे गुणों से भरपूर अनार का जूस गर्भावस्था के दौरान ज़रूर पीना चाहिए। इसमें सही मात्रा में फाइबर, विटामिन सी और विटामिन के होती है। ये कब्ज़ को रोकने में भी सहायक होता है, साथ ही साथ अधिक आयरन को अवशोषित करने में भी मदद करता है। ये आपके शरीर में पानी की मात्रा को भी बैलेंस रखता है और इससे शिशु की मानसिक विकास में भी बहुत मदद मिलती है।